Sycon की बॉडी की वर्किंग को देखते हैं under physiology of sycon. First we are watching movement. Sycon move नहीं कर सकता, सबस्ट्रेटम से अटैच्ड होता है, सेडेंट्री ऑर्गेनिज्म है, तो अगर ये सबस्ट्रेटम से अटैच है तो इसको लोकोमोशन तो करनी नहीं है, कोई लोकोमोटरी ऑर्गेनालिस प्रेजेंट नहीं होंगे, बट ये थोड़ी बहुत मूवमेंट कर सकता है by the help of contractile cells present inside it. Next is nutrition. Scypha एक ओमनीवोरस ऑर्गेनिज्म है, हर तरह की चीज खा लेता है, बहुत herbivore and carnivore. And because इसके पास छोटे छोटे पोर्स हैं जिसके थ्रू ये वाटर करंट को अंदर की तरफ लेकर आता है, that are called as dermal ostia. तो उन छोटे पोर्स से छोटे साइज का ही खाना अंदर जाएगा, सो इसको बोलते हैं माइक्रोफैगस ऑर्गेनिज्म। स्मॉल साइज की चीजों को ये खाता है। Next is ingestion. Ingestion occurs by filter feeding. Filter feeding या फिर इसको सीलियरी फीडिंग कहा जाता है। Sycon is a ciliary feeder. इसके पास कॉलर सेल्स होते हैं, उन कॉलर सेल्स के पास फ्लैजेला होता है। फ्लैजेला की बीटिंग करके, फ्लैजेला ऑलमोस्ट सीलिया जैसा दिख रहा होता है, तो फ्लैजेला की जो बीटिंग है उसकी वजह से ये सामान को, जो भी इनकमिंग, अ, चीजें हैं वाटर के साथ आ रही हैं, उसको ये फिल्टर करता है और फिर उसको इंजेस्ट करता है। Next is digestion. It is intracellular, within a cell होती है, inside food vacuole. By secreting proteases, protein digest करना है तो प्रोटीएस रिलीज होंगे। फैट की डाइजेशन के लिए लाइपेसिस होते हैं एंड कार्बोहाइड्रेट की डाइजेशन के लिए कार्बोहाइड्रोलेसिस प्रेजेंट होते हैं। डिस्ट्रीब्यूशन, खाना जिस भी ओस्टिया से लिया उसको दूसरी जगह डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए कुछ स्पेशल अमीबोसाइट्स होते हैं, they are called as trophocytes. उस खाने को स्टोर करके रखना है तो जो अमीबोसाइट्स काम करते हैं they are thesocyte. Then egestion occurs through outgoing water current. जो भी पानी ओस्टिया से आया, अंदर आने के बाद उसको यूज किया गया, फिर स्पोंजोसील में गया वो, और फिर स्पोंजोसील से उसको ओस्क्यूलम से बाहर निकाला जाता है। तो अब ये जो बाहर निकलने वाला पानी है, this water has outgoing water current, बाहर जाने का इसका एक डायरेक्शन बनी हुई है। इस आउटगोइंग वाटर करंट के साथ ही जो वेस्ट मटेरियल है वो बॉडी से बाहर निकल जाता है। Respiration occurs in presence of oxygen, so it is aerobic. Then it occurs through body surface. Body surface से हो जाती है डिफ्यूजन से, कोई स्पेशल ऑर्गन्स नहीं प्रेजेंट होते। एक्सक्रीशन, पानी में रहने वाला ऑर्गेनिज्म है, so most of the water dwelling organism में अमोनिया एक्सक्रीटरी वेस्ट होता है, so it is ammonotelic. And ये अमोनिया बॉडी से रिलीज होता है by diffusion through general body surface, कोई एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर प्रेजेंट नहीं होता।
Next is nervous system. Nervous system में भी इसके पास नर्व सेल्स नहीं है, कोई न्यूरॉन्स प्रेजेंट नहीं है। तो न्यूरॉन जैसा ही काम करने वाले कुछ और सेल्स हैं जो एक्चुअल में उनका काम है मसल के तरह काम करना, मतलब स्ट्रेंथ प्रोवाइड करना, वो सेल्स है मायोसाइट। इनका काम बिल्कुल जो मसल सेल का काम होता है वही है, स्ट्रेंथ प्रोवाइड करते हैं। बट ये क्या करते हैं, ये अपने आप को इस तरह से अरेंज कर लेते हैं, साथ में क्वेनोसाइट्स को भी रख लेते हैं और बहुत ही अच्छी कोऑर्डिनेशन में काम करते हैं। कोई भी स्टिमुलस है उसको रिसीव करते हैं और उसको फिर रिस्पॉन्ड करते हैं। तो मतलब एक तरह से नर्वस सिस्टम वाला काम करते हैं। So there is coordination performed by myocyte. ये मायोसाइट्स आप देख रहे हैं, एक्चुअल में एक मायोसाइट कुछ इस तरह से दिखता है। तो अब बहुत सारे मायोसाइट्स ने अपने आप को सर्कुलरली अरेंज कर रखे हैं। फिर बीच में यहाँ पर देखिए ये क्वेनोसाइट्स ने अरेंज कर रखे हैं। कुछ कॉलन साइट भी बीच में अपने आप को अरेंज कर लेते हैं, कोलेजन प्रोड्यूस करने वाले सेल्स। तो इनके अरेंजमेंट की वजह से एक इस तरह का स्ट्रक्चर आपको दिखता है। This structure act as a neuron and provide coordination, but actual neuron absent होता है। Next is reproduction. Reproduction मतलब अपने ही जैसे ऑर्गेनिजम्स को प्रोड्यूस करना। इनमें दो तरह की Reproduction हो सकती है, एसेक्सुअल भी और सेक्सुअल भी। एसेक्सुअल बडिंग से होती है, एक्सटर्नल बडिंग से। Sexually by formation of gametes. Sexes देख लीजिए, जो स्काइफा है sycon, it is a bisexual और मोनोशियस ऑर्गेनिज्म। सिंगल बॉडी में ही दोनों रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स प्रेजेंट होते हैं। बट स्टिल क्योंकि इसमें जो फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है वो पहले मैच्योर हो जाता है, there is protogyny, first maturation of female. अभी फीमेल मैच्योर हो गई, मेल मैच्योर हुआ नहीं, तो इसको एक दूसरे ऑर्गेनिज्म से गैमीट लेना पड़ता है जिसका मेल मैच्योर हो जाए, तो उसका गैमीट लेगा, तो मतलब ये self pollination, sorry this is fertilization, self fertilization नहीं कर पाएगा, इसको क्रॉस फर्टिलाइजेशन करनी पड़ेगी। सो, बाइसेक्सुअल होने के बाद भी इसको क्रॉस फर्टिलाइजेशन करनी पड़ रही है due to protogyny. Next is gonads. ये जो गोनाड्स हैं, एक्चुअल में इसकी बॉडी में गोनाड्स प्रेजेंट नहीं होते, इसके पास अमीबोसाइट से होते हैं। वो अमीबोसाइट आर्कियोसाइट की तरह काम करते हैं, मतलब कि पेरेंट मदर सेल की तरह काम करते हैं। तो अमीबोसाइट ही आर्कियोसाइट की तरह फंक्शन करेंगे।
इसको हम बोल सकते हैं प्राइमोर्डियल प्राइमोर्डियल मदर सेल भी, मतलब कि जो अभी एक मदर सेल को बनाएगा। अब वो मदर सेल स्पर्मेटोसाइट भी हो सकता है, सिमिलरली ओसाइट भी हो सकता है। अगर ये जो आर्कियोसाइट है ये फीमेल का आर्कियोसाइट है, मतलब फीमेल रिप्रोडक्टिव का पार्ट बन रहा है, तो ये ओसाइट बनाएगा, सेम बॉडी में होगा, और मेल का है तो ये स्पर्मेटोसाइट बनाएगा। फिर ये स्पर्मेटोसाइट स्पर्म बनाएगा, ओसाइट ओवम बनाएगा। तो गोनैड्स बनते कैसे हैं? आर्कियोसाइट या अमीबोसाइट की ही मैच्योरेशन से। और कई बार ऐसा होता है कि choanocytes, this is a choanocyte, ये अपना फ्लैजेला और कोलर दोनों लूज कर देते हैं। अब ये तैयार होते हैं गोनैड बनने के लिए। अब ये गोनैड की तरह काम करते हैं और फर्दर फिर ये स्पर्मेटोसाइट या ओसाइट बनाते हैं। नेक्स्ट इज, अभी हमने देखा गोनैड्स कैसे बने। अब ये गोनैड्स गैमीट्स बनाएँगे। Gametogenesis, process of formation of gamete. अगर मेल गैमीट बन रहा है that is called as spermatogenesis, and अगर फीमेल गैमीट बन रहा है then it is called as oogenesis. तो स्टार्ट कर रहे हैं स्पर्मेटोजेनेसिस से। तो देखिए क्या होता है, जो अमीबोसाइट है, अमीबोसाइट या फिर कई बार क्वेनोसाइट भी ऐसा करता है कि वो स्पर्म मदर सेल बना लेता है, which is called as spermatogonium. ये वाला जो सेंट्रल सेल आप देख रहे हैं, this one, this is इधर अमीबोसाइट और क्वेनोसाइट। क्वेनोसाइट ने जब अपना कॉलर और फ्लैजेला लूज कर दिया तब ये बन जाएगा, या फिर अमीबोसाइट ही बन गया स्पर्म मदर सेल और स्पर्मेटोगोनियम। इसने अपने अराउंड प्रोटेक्शन के लिए कुछ फ्लैटेंड सेल्स को अरेंज कर लिया। इन फ्लैटेंड सेल को बोला गया cover cell. Based on function, protection का काम है, कवर करके रख रहे हैं तो कवर सेल बोल दिया। अब ये जो spermatogonium surrounded with cover cell, ये एक स्ट्रक्चर बन रहा है, इस स्ट्रक्चर को बोल दिया स्पर्म नेस्ट या फिर स्पर्मेटोसिस्ट। ये स्ट्रक्चर तीन माइटोटिक डिवीजन करता है। एक बार माइटोसिस हुई, दो बने, फिर दूसरी माइटोसिस हुई, इससे एक बना, इससे भी एक और बना, फिर तीसरी माइटोसिस हुई, इससे एक, इससे भी एक, इससे भी एक और इससे भी एक। तो टोटल कितने बन गए? एट सेल्स बन गए हमारे पास। इन सेल्स को बोला जाएगा spermatocytes. Mother cell was called as spermatocyst और इनसे माइटोसिस होने के बाद जो बना उसको बोला स्पर्मेटोसाइट। अभी ये फर्टिलाइजेशन के लिए तैयार नहीं है, इनमें होगी मियोसिस। मियोसिस होने के बाद ये अपने अपने सेल पे टेल ग्रो कर लेंगे। टेल ग्रो होने के बाद फाइनली अब ये बन जाएगा स्पर्म। अब ये तैयार है फर्टिलाइजेशन के लिए। So there was sperm nest और स्पर्मेटोसिस्ट, जिसमें तीन माइटोटिक डिविजन्स हुई, आठ स्पर्मेटोसाइट बने। इन्होंने फिर मियोसिस की और फर्दर स्पर्म बना लिया। नेक्स्ट लेट्स वॉच ओजेनेसिस। इसमें क्या होगा, बिल्कुल सेम केस, चाहे तो अमीबोसाइट आर्कियोसाइट में मॉडिफाई हो जाएगा, गैमीट मदर सेल बनेगा, और या फिर क्वेनोसाइट भी ऐसा कर सकता है। तो जो भी मॉडिफाई हुआ है उसने बना दिया एक mother cell, that is called as oogonial mother cell, और it can also be called as oogonium और ओवोसाइट और एग मदर सेल। इसने अपने अराउंड क्वेनोसाइट्स को अरेंज कर लिया। अब इसके अंदर होगी माइटोटिक डिवीजन, दो माइटोटिक डिवीजन होंगी। पहले एक माइटो, माइटोसिस हुई तो इससे बने दो सेल्स, फिर इसमें माइटोसिस हुई, इससे भी एक बना, इससे भी एक बना, तो टोटल बन गए चार सेल्स। इनको बोला जाएगा ओसाइट। अब इनमें होगी मियोसिस। मियोसिस होने के बाद इस सेल से सिंगल ओवम ऑब्टेन हो जाएगा और दो पोलर बॉडीज बन जाएंगी। ये पोलर बॉडी इसी ओवम को नरिश करेंगी इसकी डेवलपमेंट के लिए। अब ये जो ओवम है ये बिल्कुल तैयार है स्पर्म के साथ फर्टिलाइज होने के लिए। सो नेक्स्ट प्रोसेस अब आ जाती है after gametogenesis, there is fertilization. It involves fusion of gametes internally. इसको हम डायग्रामेटिकली समझते हैं। ये मान लेते हैं एक स्काइफा है और ये है दूसरा स्काइफा। जो फर्स्ट स्काइफा ये हमने ड्रॉ किया, इसके पास this one is female reproductive organ और यहाँ पे भी इसके पास फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है। वैसे ही इसके पास यहाँ ये है मेल और इसके पास भी मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन, बाइसेक्सुअल हो गया ये। बट हम जानते हैं कि इनके अंदर प्रोटोगाइनी होती है, मतलब फीमेल पहले मैच्योर हो जाती है। तो ये जो हमारा फर्स्ट नंबर वाला साइकन है, इसको हमने मान लिया कि इसकी फीमेल मैच्योर हो चुकी है। फीमेल मैच्योर हो गई मतलब इसने ओवम बना दिया है। बट इसके, इसका जो मेल है वो भी मैच्योर नहीं हुआ है। बट जो ये साथ वाला स्काइफा है, दिस वन, इसका मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन मैच्योर हो गया, मतलब इसने स्पर्म बना दिया। तो अब ये जो स्पर्म्स बनाए इसने, ये इसके ऑस्क्यूलम के थ्रू बाहर आएगा, पानी में आएगा। पानी में स्पर्म्स आ गए। ये स्पर्म्स पानी में आने के बाद फिर इस फीमेल के ओस्टियम के थ्रू इसके अंदर एंटर करेंगे।
ओस्टिया से ये गए, अंदर एंटर कर गए। यहाँ जाने के बाद इनको फ्लैजिलेटेड चैम्बर में क्वानोसाइट सेल्स मिलेंगे, कोलर सेल मिला। ये इनमें से बहुत सारे कॉलर सेल्स होंगे, उन कॉलर सेल्स में से एक कॉलर सेल ऐसा होगा जो अपने आप को मॉडिफाई करेगा ना, अपनी टेल को लूज, लूज कर देगा, अपने कॉलर को भी लूज कर देगा। अब ये बच गया, सिर्फ इसका हेड बच गया। इस हेड के अराउंड एक लेयर बना लेगा, एक कैप्सूल बना दिया। अब ये जो क्वानोसाइट सेल है इसने स्पर्म को अपने अंदर ले लिया। अब ये क्या करेगा, एक तरह से एक व्हीकल की तरह काम करेगा। अब ये वाला क्वानोसाइट स्पर्म को अंदर लेकर फिर इस ओवम के पास अंदर तक छोड़कर आएगा। तो इस क्वानोसाइट सेल को जो कि इसको कैरी करके ओवम के पास लेके जा रहा है, this is called as sperm transient cell, या फिर इसको कैरियर सेल भी बोल सकते हैं। तो फाइनली ये कैरी करके अंदर ले गया, ओवम के पास ले गया, वहाँ पे जाकर इसने स्पर्म को रिलीज कर दिया और उन दोनों की फर्टिलाइजेशन हो जाएगी इंटरनली। सो देखिए स्पर्मेटोसाइट रप्चर हुआ, मेल का जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन था स्पर्मेटोसिस्ट था, उसे स्पर्मेटो, स्पर्मेटोसिस्ट ही है ये, स्पर्मेटोसिस्ट रप्चर हुआ, स्पर्मेटोसाइट्स बने, फिर स्पर्म बना। ये स्पर्म पानी में गए, पानी में जाने के बाद in other sponge through ostia, वहाँ जाने के बाद carried by choanocyte by losing flagella and withdrawing collar, फिर उसके बाद टू ओवम। ओवम में जाने के बाद choanocyte which loses its flagella and withdraws collar to carry sperm to waiting ovum is called sperm transient और कैरियर सेल। ये देख लीजिए, ये ओवम है, ओवम का एक्टोप्लाज्म एंड एंडोप्लाज्म। यहाँ पे इसके अराउंड बहुत सारे कॉलर सेल्स अपने आप को अलाइन कर लेंगे। इनमें से एक कॉलर सेल ऐसा होगा जिसने अपना अंदर स्पर्म ले रखा है, that will be called as sperm transient cell. ये कुछ देर में कॉलर लूज कर लेगा, स्प-, अ, ये अपना फ्लैजेला भी लूज कर लेगा और अंदर कॉनिकल डिप्रेशन बनाने की कोशिश करेगा ताकि ये स्पर्म को अंदर छोड़ दे। डिप्रेशन बनी, कोन बना एक, और फिर इसने अंदर घुस के स्पर्म को छोड़ दिया। तो अब जब ये इस तरह से क्वानोसाइट अपने, अ, अपने आप को ओवम के अराउंड अरेंज कर लेंगे, स्पर्म को छोड़ देंगे, यहाँ ब्रीडिंग होगी, तो इसलिए इस कैप्सूल को बोला जाएगा ब्रूड कैप्सूल। इस कैप्सूल के अंदर ओवम और स्पर्म की फर्टिलाइजेशन होगी और जाइगोट बन जाएगा।
So fertilization in Scypha, characters देखते हैं स्पर्म ट्रांजिएंट सेल के। हेड स्वेल हो जाएगा स्पर्म को कैरी करने के लिए, it gets surrounded by capsule and tail loose हो जाएगी। जब जायगोट बन जाएगा, नेक्स्ट स्टेप इज एम्ब्रियोजेनी और डेवलपमेंट। जायगोट की डिवीजन होगी और एम्ब्रियो बनेगा इनसाइड, uh, ब्रूड कैप्सूल। इस प्रोसेस को जिसमें single cell zygote different number of cells में uh, डिवाइड हो जाता है, उस प्रोसेस को बोलते हैं एम्ब्रियोजेनी, क्योंकि इसका एंड प्रोडक्ट होता है एम्ब्रियो। डेवलपमेंट की प्रोसेस है ये। तो स्टार्ट करते हैं क्लीवेज से। एक जायगोट था, इसने क्लीवेज की, माइटोटिक डिवीजन की और दो सेल में कन्वर्ट हुआ, फिर ये चार सेल में कन्वर्ट हुआ दूसरी माइटोसिस करके, फिर तीसरी माइटोसिस करके आठ सेल में कन्वर्ट हुआ। अब ये आठ सेल में कन्वर्ट होने के बाद कुछ इस तरह से दिखेगा, इसे बोलेंगे पिरामिडल डिस्क। ये जो इंडिविजुअल सेल्स हैं इनको बोला जाएगा ब्लास्टोमियर्स। फिर इसके बाद होगी फोर्थ क्लीवेज। फोर्थ क्लीवेज होने के बाद जो ये डिस्क वाले सेल्स थे उनमें से आठ सेल्स हो जाएँगे छोटे, which will be called as micromeres, and आठ होंगे बड़े, they will be called as macromere. Total हो गए 16 cell. This is 16 cell stage. अब इसकी होगी growth, there will be formation of larva, that larva is stomoblastula. जो हमारे पास ये 16 सेल वाला स्ट्रक्चर आया, इसको हम बोल देंगे ब्लास्टूला। ये ब्लास्टूला ग्रो कर रहा है, अपने आप को अभी भी डिवाइड कर रहा है, माइक्रोमियर्स को इसने और, अ, ज्यादा मल्टीप्लाई कर लिया। कुछ टाइम बाद इसने क्या किया, इन माइक्रोमियर्स में फ्लैजेला बन गए। फ्लैजेला के साथ साथ ये जो मैक्रोमियर्स थे इन्होंने भी अपने आप को ग्रो किया, ग्रैनुलर बनाया, तब इनको बोल दिया जाएगा ग्रैनुलर मैक्रोमियर्स। ग्रैनुलर होने के बाद इनके बीच में एक स्पेस आ गया, एक पोर बन गया, that pore will be blastopore. And इसके अलावा यहाँ पर एक बड़ी सी कैविटी दिखेगी, that cavity will be called as blastocoel. तो जब ये सभी कैरेक्टर्स दिखेंगे, flagella in micromere, blastocoel cavity, granular macromere और ब्लास्टोपोर, अब इस ब्लास्टूलो को, ब्लास्टूला को बोला जाएगा स्टोमोब्लास्टूला। स्टोमो का मतलब होता है माउथ, तो इसका एक माउथ है, एक पोर है। तो इसके कैरेक्टर्स दोबारा देखते हैं। मैक्रोमियर्स राउंड हो जाते हैं, ग्रैनुलर हो जाते हैं, ब्लास्टोपोर डेवलप कर लेते हैं। It opens in blastocoel. This feeding larva is called as stomoblastula. ये मदर से खाना लेके खा सकता है, फीड कर सकता है। It is a parasite on its parent because ये खाता है, न्यूट्रिशन ऑब्टेन करता है अपने पेरेंट्स से, so it is a parasite. Next, it has many small flagellated micromeres and eight spherical and granular macromere. पहले जब 16 सेल वाला ब्लास्टुला बना था उस टाइम आठ ही माइक्रोमियर्स थे, आठ ही मैक्रोमियर्स थे, बट इसके पास ये जब डेवलप हुआ तो इसके पास माइक्रोमियर्स और भी मल्टीप्लाई हो गए, काफी सारे हो गए, बट मैक्रोमियर्स अभी एट ही होते हैं। उसके बाद ये स्टोमोब्लास्टुला और, और ग्रो करेगा एंड कन्वर्ट होगा दूसरे लार्वा में, that will be called as amphiblastula. ये कैसे होगा? आप स्टोमोब्लास्टुला में देखिए, जो फ्लैजेला थे इसके माइक्रोमियर्स के वो अंदर की तरफ थे, ब्लास्टोसील की तरफ। अब क्या हुआ, एक ऐसा प्रोसेस हुआ जिसकी वजह से ये उलट गए, मतलब फ्लैजेला बाहर की तरफ हो गए, हेड अंदर की तरफ हो गया। तो ये कुछ इस तरह से दिखेगा, फ्लैजेला बाहर हो गया, हेड अंदर हो गया। इस प्रोसेस को बोला जाएगा inversion. So there will be inversion of micromeres in stomoblastula. After inversion ये स्टोमोब्लास्टुला इस तरह से दिख रहा है। अब ये ग्रो करना और स्टार्ट हुआ, इसने अपने माइक्रोमियर्स को और मल्टीप्लाई किया, साथ साथ मैक्रोमियर्स को भी मल्टीप्लाई किया। तो मल्टीप्लाई होगा तो उस ये जो ब्लास्टोसील कैविटी थी, मल्टीप्लाई होने के बाद ये माइक्रोमियर्स और मैक्रोमियर्स अपने आप को यहीं पे अलाइन कर लेंगे, तो ये फिल हो जाएगा, ब्लास्टोसील कैविटी चली गई। These are granular macromeres after multiplication and these are flagellated micromeres after multiplication. अब ये पूरा डेवलप्ड हो गया। This, uh, cavityless larva is called as amphiblastula. So देखिए, stomoblastula undergoes inversion, roll outside. Now macromeres multiply, grow and close the blastopore. Embryo elongates and ruptures the brood capsule. अब ये जो एम्ब्रियो है ना, जो एम्फीब्लास्टुला होगा, ये इसके जो फ्लैजेला हैं वो बाहर की तरफ हैं, इनकी बीटिंग की वजह से ये ब्रूड कैप्सूल को तोड़ देंगे। अब ये एम्ब्रियो रेडियल कैनाल में जाएगा, फिर एक्सकरेंट कैनाल में, फिर स्पॉन्जोसिल और फिर ऑस्क्यूलम से चला गया पानी के अंदर। पानी में जाने के बाद ये और डेवलप होगा, थोड़े टाइम तक ये स्विमिंग करेगा पानी में। स्विमिंग करने के बाद थोड़े आवर्स का स्विमिंग पीरियड होता है, and after a swimming period of few hours ये डेवलप होगा into non flagellated cells, and flagellated cells वापस से अपने आप को इन्वर्ट करके अपने सेल फ्लैजेला को अंदर की तरफ ले आएँगे। पहले स्टोमोब्लास्टुला में फ्लैजेला बाहर की तरफ हो गया था, एम्फीब्लास्टुला जब बना तब भी ये फ्लैजेला बाहर की तरफ थे, बट फिर से जब ये स्विमिंग करके थोड़ी देर बाद, अ, सबस्ट्रेटम पे अटैच हुआ, अब इसने अपने फ्लैजेला को फिर से रोल करके अंदर कर लिया।
अब ये flagellated cell non flagellated cell से कवर्ड हो जाएँगे। तो फ्लैजिलेटेड सेल ये आ गए अंदर, नॉन फ्लैजिलेटेड सेल या ग्रैनुलर मैक्रोमेयर्स ये बाहर आ गए। छोटा सा एक ब्लास्टोपोर भी दिखेगा। अब इस लार्वा को बोला जाएगा गैस्ट्रूला लार्वा। हमें ये याद रखना है जो गैस्ट्रूला लार्वा है ये गैस्ट्रुलेशन से बनता है, मतलब इसमें लेयर्स बननी स्टार्ट हो जाती हैं एंड इन्वर्जन से अपोजिट प्रोसेस से बनता है। इन्वर्जन मतलब पहले जो भी पोजीशन थी उससे अपोजिट रोल होना, तो रोल होने के बाद ये हुआ था इन्वर्जन के बाद, फिर अब इन्वर्जन का रिवर्स हुआ तो वापस से ये इस तरह से हो गया। तो फाइनली अब ये जो गैस्ट्रूला लार्वा है ये सबस्ट्रेटम पे अटैच हो जाएगा, फिर ग्रो करेगा, अपने आप को इलोंगेट करेगा और बड़े sycon में कन्वर्ट हो जाएगा। There is metamorphosis, that is transformation of larva into adult sponge. Step देखिए, गैस्ट्रूला लार्वा अपने आप को फिक्स कर लेता है सबस्ट्रेटम से by the help of blastopore, फिर ये इलोंगेट होता है, सिलेंड्रिकल बन जाता है। ब्लास्टोपोर क्लोज हो जाता है जब ये डिवाइड करता है तो ये ब्लास्टोपोर क्लोज हो जाता है। फ्लैजिलेटेड और नॉन फ्लैजिलेटेड सेल अपने आप को ज्यादा से ज्यादा डिवाइड करते हैं। इसका एक एंड ओस्क्यूलम बना लेता है, दूसरा एंड तो बेस से अटैच हो गया जो ब्लास्टोपोर वाला एंड था। जो बाहर के नॉन फ्लैजिलेटेड सेल्स होते हैं मैक्रोमियर्स, वो जो लेयर बना देते हैं उन्हें बोलते हैं dermal layer of pinacocyte. It is ectoderm, ectodermal in origin, बाहर की लेयर है। और जो अंदर वाले फ्लैजिलेटेड सेल्स हैं माइक्रोमियर्स, ये बना लेते हैं गैस्ट्रल लेयर और it is made up of choanocytes. फिर इसके अंदर आ जाती है स्पॉन्जोसील। फिर देखिए ये जो पिनाकोडर्म है, जो पिनाकोसाइट की बनी हुई है, जिसे हमने डर्मल लेयर भी कहा है, और क्वैनोडर्म जो है made up of choanocyte also called as gastral layer, इन दोनों के बीच में मेसोग्लिया डेवलप हो जाता है। And this mesoglea is mainly secreted by choanoderm. अब देखिए जो डर्मल लेयर है ये इनकरेंट कैनाल बनाती है बाय इन्वेजिनेशन। डर्मल लेयर मतलब पिनाकोडर्म बाहर वाली लेयर। इन्वेजिनेशन होता है किसी भी चीज के इस तरह से अंदर जाके कुछ बना देना, अब अंदर जाके ये कैनाल बन जाए तो इन्वेजिनेशन, और अगर बाहर निकल के बने तो उसको बोलते हैं ईवेजिनेशन। तो गैस्ट्रल लेयर जो है क्वानोडर्म, ये इवेजिनेशन से रेडियल कैनाल बना देती है और डर्मल लेयर इन्वेजिनेशन से इनकरेंट कैनाल बना देती है। Next is regeneration. Scypha में काफी ज्यादा रीजनरेशन पाई जाती है एंड ये रीजनरेशन होती है रिपेरेटिव टाइप की, मतलब अगर इसमें कुछ थोड़ा बहुत कट लग गया है, कुछ भी हो गया, तो ये अपने आप को रिपेयर कर सकती है। That is called as morphallaxis type of regeneration. इसका अपोजिट होता है एपीमॉर्फोसिस, मतलब कि पूरा का पूरा रिस्टोर हो जाना, वो इसमें नहीं होता, इसमें सिर्फ रिपेयर होता है।
अब ये जो रिपेरेशन है ये इसके आर्कियोसाइट्स की वजह से पॉसिबल है। जो मेसोग्लिया में आर्कियोसाइट्स प्रेजेंट हैं they act as totipotent cells. Due to totipotency ये अपने आप को रिपेयर कर लेते हैं।